Hello guys, welcome back to my YouTube channel love your look. तो आज मैं आप लोगों को ये वाली साड़ी पहन के दिखाने वाली हूँ, वो भी शेप वेयर पे। और आज मैं पल्लू का डबल बॉर्डर पल्लू आप लोग को बताऊंगी कि कैसे बनाए। बहुत ही ज़्यादा इजी तरीके से। अगर आप लोग को देखने में लगता होगा कि ये टफ़ है तो ये बिल्कुल इजी है। तो इसके लिए आप वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, स्किप ना करते हुए। तो पल्लू का जो ऑपोजिट साइड है, यानी कि दूसरा वाला कॉर्नर, उसको मैंने पीछे से इस तरह से लेके राइट साइड में पहले टक किया हुआ है। और आपको नीचे एक बार चेक कर लेना है कि आप साड़ी कहीं ज़्यादा ऊपर तो नहीं पहन रहे हैं। जब भी आप साड़ी पहने, चाहे हील्स वेयर करने के बाद जो भी आपको पहनना है, बिल्कुल फ्लोर टच होना चाहिए। और बिल्कुल आपको फर्स्ट राउंड की टकिंग नीट एंड क्लीन और बिल्कुल टाइट करनी है। वैसे शेप वेयर में आपको पहले ही राउंड में आपको टाइट फिटिंग ये फर्स्ट राउंड बन जाता है, तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप कॉटन का पहनते हैं तो बिल्कुल टाइट टक करिए। देखिए बिल्कुल नीट एंड क्लीन मैंने इसको टक किया हुआ है इस तरह से। और इसके बाद आपको क्या करना है कि अपने पल्लू वाले पार्ट को इस तरह से पकड़ते हुए देखिए, ये साड़ी बहुत ही लाइट वेट साड़ी है और इसका पल्लू है थोड़ा सा, बट बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट साड़ी है। आप इस पर भी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप डबल बॉर्डर वाला साड़ी ड्रेप करते हैं, पल्लू बनाते हैं, तो उसमें बॉर्डर ज़रूर होना चाहिए। इससे बहुत ही अच्छे से बन जाएगा। मतलब बॉर्डर <laughs> होगा ही, बट थोड़ा पतला बॉर्डर होना चाहिए। तो इस तरह से मैंने रफली एक बार पकड़ लिया है पल्लू को और अपने शोल्डर पे रख दिया है। अब आप पल्लू की लंबाई मेज़र कर लीजिए, आपको कितना लंबा चाहिए। और इस वाले बॉर्डर को पीछे से घुमाते हुए देखिए, इतने का हमें लोअर प्लीट्स बनाना है। इसको मैं कमर में टक कर लूँगी। इसको टक करने का एक और रीज़न है, यहाँ से टक करते हैं तो ये साड़ी यहाँ से लूज़ नहीं होती, एक मेज़रमेंट मिल जाता है कि छोटा बड़ा पल्लू नहीं होगा बाद में। तो इस तरह से आप कमर पे टक करके ये वाला प्लीट्स बनाएं तो आपको ईजी हो जाएगा। अब देखिए ये वाला जो बॉर्डर है कंधे वाला, और जो ये बॉर्डर हमारा ये वाला है जो मैंने अभी पकड़ा हुआ है, इसको इस तरह से शोल्डर पे रख देंगे और दोनों को आपस में मिला के रखेंगे। मैं दिखाती हूँ आप लोग को कैसे रखना है। देखिए इस तरह से नहीं, बहुत सारे लोग अच्छे से इसको नहीं मिलाते हैं। आपको ये बॉर्डर थोड़ी दूर तक इस तरह से मिलाना है और एक बार मैं दिखाती हूँ इस तरह से आपको एक दूसरे से मिला के फिर इसको आप इस तरह से पकड़ के और नीचे से एक सेफ्टी पिन लगा देंगे। ये सेफ्टी पिन आपका बिल्कुल भी नहीं दिखेगा और ये डबल बॉर्डर बन भी जाएगा। देखिए यहाँ पे मैंने सेफ्टी पिन लगा दिया है, इसको लॉक कर देती हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, सेफ्टी पिन लगाने के बाद देखिए कितने अच्छे से ये बॉर्डर एक दूसरे से अटैच हो गया है। बाकी जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है आप देखिए इस तरह से आपको छोटे छोटे प्लेट्स दोनों साइड से ऐसे पकड़ लेने हैं। ये भी बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है। बट आपको ध्यान रखना है जब भी आप ऐसे डबल पल्लू वाले प्लेट्स बनाती हैं ना, तो इसमें आपको बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक की साड़ी होनी चाहिए। इस तरह से देखिए मैंने बना लिया है। अब इसको शोल्डर पे रख देंगे।
शोल्डर पे रखने के बाद ये सेफ्टी पिन लगा लेंगे। बहुत ही ईजिली बन गया है, नहीं तो आप कैसे कैसे इतना सारा सेफ्टी पिन लगा के आपको ये जोड़ना पड़ता है दोनों बॉर्डर को। तो इतना ज़्यादा सेफ्टी पिन लगा नहीं, बस दो सेफ्टी पिन लगा हुआ है और इस तरह से आप बिल्कुल पहन सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम सेफ्टी पिन लगा के इसको सिक्योर कर लेते हैं। सेफ्टी पिन हल्का सा पीछे लगाएंगे। अब देखिए दोनों बॉर्डर एक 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 के बाद एक दोनों एक साथ जुड़ गए हैं। तो इस तरह से Saree draping मेरी होती है। अब सामने का जो हमारा प्लीट्स है उसको हम थोड़ा सा हाथों से सही कर लेंगे। देखिए एक बार आपको ठीक करना ही पड़ता है। ये मैंने ठीक कर लिया है और जितना मुझे लंबा pallu चाहिए था उतना मैंने pallu भी ले लिया। अब चलिए लोअर प्लेट्स बनाते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट फैब्रिक है, तो लोअर प्लेट्स बनाने के लिए देखिए यहाँ पर बहुत ही सिंपल तरीका है। आपको ये वाला कॉर्नर इस तरह से पकड़ना है और मेज़र करना है आपको अपने राइट हैंड साइड की तरफ। देखिए दूसरे साइड कमर पे इतना आपको मेज़र करके लगभग एक हाथ साड़ी आपको छोड़ देना है, है ना। कमर के इस साइड आपको साड़ी छोड़ देना है। इसके बाद हम प्लीट्स बनाना स्टार्ट करते हैं। प्लीट्स बनाने का मेरा वही तरीका है, कैंची के शेप में आपको अपने सारे प्लीट्स बनाने हैं और मीडियम साइज़ के प्लीट्स लीजिए, ना ज़्यादा चौड़े ना ज़्यादा पतले। अगर आप थोड़े हेल्दी हैं तो आप चौड़े चौड़े प्लीट्स बनाइए, नहीं तो जब आप टक करते हैं तो आपका टमी ज़्यादा मोटा दिखता है। अगर आप थोड़े पतले हैं तो मीडियम साइज़ के प्लीट्स बनाइए, इससे प्लीट्स भी ज़्यादा दिखेंगे और टमी भी मोटा नहीं दिखेगा। देखिए इस तरह से कैंची के शेप में हम पकड़ते जाएंगे तो सारे प्लीट्स की साइज़ एक जैसी हो जाएगी, उतनी ही चौड़ाई की सारी प्लीट्स बनेगी। तो ये सबसे इजी तरीका है प्लीट्स बनाने का। और इस साड़ी में प्लीट्स भी काफ़ी ज़्यादा बन रहे हैं क्योंकि इसका ब्लाउज़ नहीं निकाला हुआ है। सो इस तरीके से देखिए बन गया है। तो आपको दिख रहा होगा जो सबसे ऊपर का प्लीट्स है वो अच्छे से सेट नहीं हुआ है ना। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि जो हमारे राइट साइड में एक्स्ट्रा फैब्रिक होता है उसको भी लेते हुए हम ये प्लीट्स और ज़्यादा चौड़ा कर लेंगे। देखिए मैंने चौड़ा कर लिया है और इसको हल्का सा झटक देंगे, झटक झटक के, जैसे कि कोई प्लीट्स अंदर अगर रह गया है तो भी बाहर से नज़र आए। इस तरह से आपको ये प्लीट्स सेट कर लेने हैं। देखिए इसको भी मैंने सेट कर लिया है ऊपर वाले प्लीट्स को। अब जो मैंने अपने यहाँ पे थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ा हुआ था, देखिए इसको बेली बटन के सामने टक कर देंगे और जो छोड़ा हुआ उसको मैं बताती हूँ अभी आपको क्या करना है। आप चाहे तो यहाँ पे पेटीकोट और सारे प्लेट्स को लेके एक सेफ्टी पिन भी लगा सकते हैं। मैंने अपने बहुत सारे वीडियो में लगभग बताए हुए हैं। तो देखिए इस तरह से तो बिल्कुल क्रॉस करवा के मत ले जाइएगा, बहुत ही ज़्यादा गंदा दिखता है। आपको हल्का सा इस तरह से क्रॉस करवाना है, पीछे से टाइट करते हुए जो एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने छोड़ा हुआ उसको राइट हैंड साइड थोड़ी सी जगह होती है, यहाँ से इस तरह से हाथ डाल के वो एक्स्ट्रा फैब्रिक हम खींच लेंगे और जितने अच्छे से खींचेंगे बिल्कुल टाइट फिटिंग सारी ड्रेप होगी, ऐसा लगेगा फिश शेप। देखिए हमारे कमर की फिटिंग कितने अच्छे से निकल के आई हुई। बस आप हल्का सा इसको अपनी कमर पे सेट कर लीजिए और जो आपने फैब्रिक खींचा हुआ उसको ट्विस्ट करके इसको टक कर दीजिए, बिल्कुल भी नहीं निकलेगा, आप टेंशन मत लीजिए। बहुत ही अच्छे से विदाउट सेफ्टी पिन आप इस तरह से साड़ी ड्रेप कर सकते हैं। सो ये है मेरी साड़ी का फाइनल लुक। देखिए कितनी टाइट फिटिंग साड़ी ड्रेप हुई है और सिर्फ दो सेफ्टी पिन दोनों के दोनों शोल्डर पे लगे हुए हैं डबल प्लीट्स में। तो इस तरह से आप साड़ी ड्रेप कर सकते हैं। तो मेरा आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस मेरे चैनल पे आते रहते हैं, तो बेल आइकॉन प्रेस करके रखना जिससे नोटिफिकेशंस आप तक आसानी से पहुंचती रहे। और मेरे चैनल पे ऐसे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, आप जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो कैसी लगी मेरी ये Saree draping, लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपको अगर कोई आ, किसी तरह की Saree draping चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं ज़रूर से ज़रूर उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगी। और कोई प्रॉब्लम होगी तो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपको आंसर दूंगी। सो चल चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ओम साई राम, अपना ध्यान रखिएगा।